Hello and welcome, स्वागत है आप सभी का महिंद्रा के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। आज हम डिस्कस करने वाले एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़, और ये न्यूज़ जो है सेस्मिक एक्टिविटीज़ के बारे में है, volcanic eruption के बारे में है। जी हम बात करने वाले हैं tonga ट्रेंच में जो volcanic eruption देखने को मिला है पैसिफिक ओशन में, ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो volcanic eruption हुआ है समुद्र के अंदर हुआ है, यानी बिल्कुल ये जो volcanic eruption हुआ है, ये जो सेस्मिक एक्टिविटीज़ हुई है, ये एक जो है ओशियनिक प्लेट में हुई है, ना ही। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे डिवास्टेटिंग नेचर का ये है, पूरी तरह से बर्बाद कर देने वाला हम देख सकते हैं यहाँ से जो वॉल्केनोज है ये दिखाई दे रहा है। बट क्या कैजुअलिटीज़ हुई हैं, कितनी लाइफ लॉसेज हुई हैं, क्या थ्रेटनिंग कंडीशन है वहाँ पे, इसके बारे में हमें कुछ भी जानकारी नहीं है। जस्ट because यहाँ से ये जो अपना प्लेस है जहाँ पे ये volcanic eruption देखने को मिल रहा है, that is a tonga. तो ये जो tonga आप देख सकते हो, ये जो एक आइलैंड्स वाली कंट्री है बेसिकली, तो यहाँ पे पूरे इंटरनेट कनेक्टिविटी काट दी गई है, किसी भी तरह का कोई भी कम्युनिकेशंस नहीं है कि कोई जानकारी मिल पाए। और ये जो फिगर है, ये जो इमेज ली गई है, ये आप देख सकते हो, ये बिल्कुल जो है सैटेलाइट वाली इमेज जो वहाँ से सेंड की गई है, that is, तो आप समझ सकते हो कि सैटेलाइट के थ्रू इसकी पूरी तरह से हम देख सकते हैं यहाँ पे इमेजिंग कैच की जा रही है, स्पेस से भी इसको देखा जा सकता देखा गया है। तो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, पूरे इस सदी का सबसे बड़ा ओशियनिक volcanic eruption इसको माना गया है। आपको पता होना चाहिए tonga जो है एक छोटा सा ही आइलैंड वाला कंट्री, पॉपुलेशन लगभग एक लाख के आसपास है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये एक तरह से ये जो है यहाँ पे इसका ये फ्लैग है इस कंट्री का। और लोकेशन वाइज आप देखना चाहो तो that is the tonga, आप देख सकते हो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के बगल में इधर न्यूजीलैंड है एंड इधर अमेरिका वाला प्लेस मिलेगा। तो this is all about. यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो जो विस्फोट हुआ है यहाँ पे tonga के अंदर, तो किंगडम ऑफ tonga जो है यहाँ पे हम कह सकते हैं कि बिल्कुल पूरा वर्ल्ड का अटेंशन यहाँ पे है। पंद्रह जनवरी को ही ये साउंड हो रहा था कि यहाँ पे एक बड़े से अंडर वाटर volcanic eruptions होने वाले हैं, और ये देखते देखते इतना ज़्यादा वाला volcanic eruption हुआ है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो ऐसे आइलैंड्स हैं जहाँ पे आ, हम कह सकते हैं अन इनहैबिटेड ये आपका आइलैंड्स था। यहाँ पे हम देख सकते हैं जो है आपका हुंगा हाप आपई और दूसरा है hunga tonga, राइट। तो these are the islands जो कि हम देख सकते हैं।
सी लेवल से हंड्रेड मीटर की हाइट पे और जो है सिक्सटी फाइव किलोमीटर्स जो है north part of the Tonga जो कं, अपना कंट्री है उसकी कैपिटल से। तो जो कैपिटल है that is a Nuku'alofa, ये कैपिटल है। तो कैपिटल से जस्ट हम कह सकते हैं पैंसठ किलोमीटर की दूरी पर ये दोनों आइलैंड्स जिसकी सी लेवल से ऊंचाई बस सौ मीटर है। और यहाँ पे जो volcano आया है इसका नाम थोड़ा सा विचित्र है, हम देख सकते हैं यहाँ पे दी hunga tonga hunga हा अपई। सो it's a name, आप देख सकते हो नाम में आपको पढ़ के चेहरे पे स्माइल आ सकती है, बट ये स्माइल वाला रियल में टाइम नहीं है। This this is the hunga Tonga hunga हा अपई, तो ये नेम है, आप याद रखिएगा। फ्यू डिकेड्स में इतने बड़े यहाँ पे volcanic eruption देखने को नहीं मिले। इससे पहले दो हज़ार नौ में और चौदह पंद्रह के टाइम में हॉट जेट स्ट्रीम मैग्मा के कारण यहाँ पे एक्सप्लोजन देखने को मिला था, यहाँ पे ज्वालामुखी फटी थी, लेकिन इतना बड़ा eruption नहीं देखने को मिला था जो मिला है। साइंटिस्ट का मानना है कि लगभग हज़ार सालों के बाद इस तरह का जो है विस्फोट देखने को मिल रहा है। सेस्मिक एक्टिविटीज़ जो कि ओशियानिक प्लेट के अंदर देखने को मिली है वो काफ़ी समय के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पे आपको ये अमेरिका वाला प्लेस दिखाई दे रहा है और यहाँ पे जो है न्यूजीलैंड्स वगैरह, राइट। और ये जो आपका लोकेशन है that is the, आप देख सकते हो that is the location of जो है तुंगा उंगा, राइट। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आप देख सकते हो, ये भेजा गया सैटेलाइट से। तो यहाँ पे इस क्षेत्र में जो है सुनामी की वार्निंग आ चुकी है, यहाँ पे सुनामी आ आ चुका है। आप देख सकते हो पैसिफिक क्षेत्र में जहाँ पे Somalia, Australia, right, Japan, Hawaii और जो चीले वाला प्लेस है या यू एस का जो पैसिफिक कोस्टल रीजन्स जो है, ये सब क्षेत्र काफ़ी प्रभावित होने वाला है। यहाँ से हम देख सकते हैं अगर हुंगा volcano की बात करें तो हुंगा तोंगा जो हुंगा हपई वॉल्केनोज है ये आप देख सकते हो रेगुलरली वहाँ पे होता है, हर फ्यू डिकेट्स में देखने को मिलता है। लेकिन इस इस तरह का जो है ये काफ़ी हम देख सकते हैं कि बहुत सालों के बाद, बहुत सालों के हज़ार सालों के बाद रिसर्चर का मानना है ऐसा कि इतना ज़्यादा यहाँ पे हुआ है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो चूँकि वोल्केनोज इरप्शंस होगा तो मैग्मा निकलेंगे तो ऐश तो निकलेंगे ही, तो ये ट्वेंटी किलोमीटर की हाइट तक, यानी अगर मान लीजिए कि जो कोस्टल क्षेत्र में जो घर होंगे वो तो बिल्कुल बर्बाद होंगे, लेकिन अगर मान लीजिए जो दूर में भी घर होंगे वहाँ पे भी जो है मैग्मा का जो वोल्केनोज है वो पहुँच चुका पहुँच चुका होगा, क्योंकि बताया जा रहा है ट्वेंटी किलोमीटर की हाइट तक ये मैग्मा जो है वो जाएगा। तो समझ सकते हैं मानव जाति के ऊपर कितना खतरा है और कितनी क्या परिस्थिति यहाँ पे होगी। लेकिन दुख की बात यह है कि किसी भी तरह का कोई कनेक्टिविटी नहीं है। इवन बताया ये भी जा रहा है कि मोस्ट रिमार्केबल चीज़ ये बताया जा रहा है यहाँ पे कि जो डिस्टेंस है लाइक जो आपका यहाँ पे जो volcano इरप्ट हुआ है वहाँ से लेकर एक सौ तीस किलोमीटर तक की दूरी को ये कवर करेगा। अगर पॉइंट सेंटर मान लेते हैं हम अपने जो जहाँ पे volcano इरप्ट हुए हैं वहाँ से डायमीटर दो सौ साठ किलो का मानते हुए पूरे क्षेत्र को ये डिस्ट्रॉय कर चुका है। मतलब काफ़ी ज़्यादा डिवास्टेटिंग ये कंडीशन है, जिसमें जो नेबरिंग कंट्री है सोमालिया, फिजी, ये सब यहाँ पे आ जा रहे हैं, लेकिन कुछ पड़ोसी जो कंट्री है यहाँ पे यहाँ पे कोई कैजुअलिटी नहीं हुई है, ऐसा अभी तक न्यूज़ आया है, लेकिन न्यूज़ क्लियर होने में समय लगेगा। और आप देख सकते हो न्यूजीलैंड से महज दो हज़ार किलोमीटर की दूरी पर है। और यहाँ पे एक और बहुत बड़ा चीज़ है कि जो हुंगा ये कैल्ड्रा आपको दिखाई दे रहा है, कैल्ड्रा आपको पता है एक स्ट्रक्चर होता है that is volcano eruption के बाद ये क्रिएट होता है। तो ये हुंगा जो है वास्तव में एक तरह का कैल्ड्रा है, जस्ट because ये इसका निर्माण भी, हुंगा का निर्माण भी volcano के कारण ही हुआ था। अब यहाँ पे सवाल एक चीज़ होती है कि पानी के अंदर जब volcanoes eruption होते हैं तो ये एक्सप्लोजिव कैसे हो सकते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि जो मैग्मा है वो हॉट हॉट होता है, काफ़ी ज़्यादा हॉट मॉल्टन मटेरियल मैग्मा होता है। तो जब भी उस जब भी जो अपना मैग्मा है काफ़ी हॉट होने के कारण ऐसा बताया जाता है कि लगभग जो है बारह सौ के आसपास यहाँ पे तापमान देखने को मिलता है। एक थिन फ्लेम होता है, ये जब बाहर आता है या फिर मान लीजिए कि जो है वाटर बॉडीज जो होती हैं वो अगर मैग्मा तक रीच कर जाती हैं तो देखिए अगर रेगुलर वे में अगर वाटर जाता है आपके मैग्मा से कॉम्बाइन करता है तो यहाँ पे स्टीम वगैरह का इवापोरेशन होता है। लेकिन अगर इर्रेगुलर वे में अगर वाटर का जो है यहाँ पे हम देख सकते हैं कॉन्फ्लिक्ट होता है, वाटर और मैग्मा का मैशअप होता है, तो ये डिवास्टेटिंग नेचर का एक तरह से एक्सप्लोजन होता है जिसमें चैन रिएक्शन के साथ जो है आपके मैग्मा बाहर आ जाते हैं और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ये दिक्कत इस तरह की चीज़ें क्रिएट होती हैं। अब चैन रिएक्शन मतलब यहाँ इस तरह से इस तरह से जो है ये आपका पूरा रिएक्शंस होते रहता है, वोल्केनोज आते रहते हैं। आप समझ सकते हो चारों तरफ यहाँ पे पानी पानी है, बीच में आग है। तो क्योंकि एक्चुअली में हो क्या रहा है, एक्चुअली में यहाँ पे सिस्मिक एक्टिविटीज़ देखने को मिल रही है। जो प्लेट्स होते हैं आपस में टकराते हैं, टकराने के कारण आपको पता होता है कि जो वाटर होता है वो लाइट है as compare to land mass, या दो वाटर बॉडी ही टकराई है तो दोनों में से कोई एक वाटर बॉडी जो एक प्लेट है वो डाउन हो जाता है, तो पानी इस तरह से अंदर चला जाता है मैग्मा के अंदर और इस तरह से एक तरह का रिज का निर्माण हो जाता है समुद्र के क्षेत्र में। और जहाँ पे जो रिज है वहाँ पे लाइन बाय लाइन से एकदम पूरा चैन में स्टीम निकलते रहता है। अगर रेगुलर मैनर में पानी जा रहा है तो एब्रप्ट तरीके से जा रहा है तो इस तरह से आपको आग लगा हुआ मिलेगा और इस तरह से समुद्र के अंदर ही वॉल्केनोज के कारण ही जो ऐसे जो है आइलैंड्स वगैरह का निर्माण हो जाता और tonga जैसी कंट्री ओशियानिक क्षेत्र में डेवलप्ड हो जाती। तो जो कंट्री है वो वास्तव में डेवलप्ड भी ऐसे ही हुई है। और इस तरह के जो सुनामी है यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं, वॉल्केनोज eruption यहाँ पे रेगुलर मैनर में होते आए हैं। लेकिन ये जो देखा गया है, जो ये नोटिस किया गया है, अप्रॉक्सीमेटली थाउजेंड ईयर के बाद देखा गया। आबादी बहुत छोटी है इस देश की, बहुत कम है, कोई कनेक्टिविटी नहीं है। I don't know कि यहाँ पे क्या कंडीशंस होंगे कि uh, सब ठीक हो, ऐसा हो, लेकिन uh, चिंताजनक ये विषय है। और यहाँ से सीखने की बातें हैं कि इस तरह के लोकेशंस में स्पेसिफिकली जो सी क्षेत्र है उस तरह के लोकेशन में डेंस मासेस का या सिटी का कंस्ट्रक्शन होना ये नेचर के साथ एक तरह से खेल खिलवाड़ी है। और आ, क्या इस तरह के सेटलमेंट होने चाहिए, किस तरह की टाउन प्लानिंग होनी चाहिए। वॉल्केनिक जो डेटा है एक्चुअली में अभी हम लोग इस पर बहुत ज़्यादा काम नहीं कर पाए हैं। अभी हमारे साइंटिस्ट जो है इस क्षेत्र में बहुत तरक्की हमें नहीं मिल पाई है। अगर हम इंटरनल स्ट्रक्चर अर्थ की अगर हम स्टडी की बात करें तो अभी पूरी विश्व इसमें लगी हुई है। कोई जो है सी ड्रिलिंग कर रहा है, कोई डीप सी ओशन मिशन को लॉन्च करके स्टडी करना चाह रहा है। तो अभी बहुत सारी चीज़ें जो स्टडी करनी बाकी, बट ऑल टुगेदर इतना हम समझ सकते हैं कि ये जो सिचुएशंस हैं ये कहीं से भी मानव जाति के लिए सही नहीं है। तो this is all about the ये बहुत एक्सप्लोसिव जो अपना volcano यहाँ पे eruption हुआ है, इसके बाद सुनामी हो चुकी है, तो ये काफ़ी डिफ़िकल्ट चीज़ है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं जो सारा डिस्कशन था रिगार्डिंग this volcanic eruption, ये हमने डिटेल से डिस्कस किया। करना क्या है गाइज आपको, do like share and comment. Thank you, thanks for watching.